पाठ योजना, आप इसको कॉलम बना भी सकते हैं, पूर्ववत भी रख सकते हैं। प्रकरण हमारा पूर्ववत, सीखने सिखाने की सामग्री पूर्ववत। सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं गतिविधि उसी रूप में चलता रहेगा, लेकिन इसका जो प्रथम चरण होगा, सामान्य चर्चा का जो विषय होगा वो पूर्व के प्रकरण से ही होगा। और सुनकर अवलोकन करना। बच्चों, शिक्षक पूर्व के अनुच्छेद को बच्चों से पुनः चर्चा करेगा। बच्चों, पहले दो अनुच्छेदों पर हमने किस त्योहारों के विषय में बात की थी? बच्चे दीपावली और गुरु नानक जयंती बताएंगे। बच्चों, अब हम लोग तृतीय अनुच्छेद को ईसाई धर्म से संबंधित है जानेंगे। इस अनुच्छेद का शिक्षक द्वारा उच्चारण किया जाएगा, तत्पश्चात छात्र से उच्चारण कराया जाएगा। श्याम पट पर शब्दों को लिखते हुए अध्यापक द्वारा अनुवाद कराया जाएगा। फिर देखिए, मैंने यहाँ शब्दार्थ लिख दिया है। संस्कृत विषय है तो बिना इसको स्पष्ट किए बच्चे समझ नहीं पाएंगे। फिर यहाँ मैंने आद्यंत रखा है, फिर अर्थ जो आपके मैंने कहा है कि ये प्राण है, तो ये पूरा अर्थ आप तक यहाँ तक स्पष्ट करेंगे। फिर चरण, शिक्षण के मध्य का भाग 20 मिनट, आप अपने हिसाब से समय को बांट सकते हैं, शब्दार्थ पूछते हुए प्रतिक्रिया व सहभागिता देखकर। शिक्षक बड़े शब्दों का संधि विच्छेद करते हुए शब्दों को पढ़ेगा, शब्द के अर्थ को पूर्णतः स्पष्ट करेगा, अनुच्छेद से संबंधित उसके ज्ञान को परखने के लिए कुछ प्रश्न पूछेगा। ये बहुत ज़रूरी है, यहाँ अगर बच्चे अटक जाते हैं तो आप उनको पुनः उस चीज़ को समझा सकते हैं। फिर मैंने देखिए यहाँ दो प्रश्न मैंने रखा है। तत्पश्चात अनुच्छेद की एक एक पंक्ति का उच्चारण करते हुए बच्चों को भी अनुकरण करने को कहेंगे। फिर यहाँ देखिए, इसके बाद श्याम पट पर शब्दार्थों को लिखते हुए अनुवाद को कराया जाएगा। तो यहाँ मैंने शब्दार्थ को स्पष्ट किया है, आप इस ढंग से करेंगे। फिर मैंने आद्य अंत लिखा है, वो लिखेंगे, फिर अर्थ। फिर यहाँ से लेकर देखिए मैंने पूरे अर्थ को यहाँ तक स्पष्ट किया है। फिर शिक्षण के पश्चात शिक्षक बच्चों से पुनः त्योहारों के माध्यम से देश की एकता, अखंडता और भाईचारे को बताएगा। फिर तत्पश्चात समझ को और अधिक विकसित करने के लिए अनुच्छेद से कुछ शब्दों के अर्थ और प्रश्न पूछेगा। तो मुस्लिम समाजस्य की पर्व अस्ति, किम पर्व अस्ति, तो ये चीज़ आपको यहाँ दो रखना होगा। दो प्रश्न मैंने यहाँ रख दिया है, वो आप पूछ सकते हैं। गतिविधि में देखिए, बच्चों को समूह में बैठाकर एक बच्चे को सेंटा क्लॉज की भूमिका देते हुए बच्चों को गिफ्ट देने को आ, कहेगा या कहा जाएगा। ठीक है, तो टॉफ़ी आप मंगा दीजिए, उसको करिए तो उसको इसमें मज़ा भी आएगा और वो समझेंगे। कुछ बच्चों को आपस में गले लग कर लग कर के त्यौहार के माध्यम से भाईचारे की सीख प्रगाढ़ की जाएगी। फिर गृह कार्य में देखिए, पाठ्य पुस्तक में आए इन त्योहारों के विषय में घर के बड़ों के सहयोग से लिखकर लाने को कहेगा।
आगामी पाठ्य योजना संस्कृत विषय में अरुचि को देखते हुए रुचिकर ढंग से आगामी पाठ्य योजना का निर्माण किया जाएगा। धन्यवाद। पुनः एक नई पाठ्य योजना के साथ मैं आपके बीच में फिर नमस्कार, मैं अर्चना शुक्ला आपका पुनः स्वागत और अभिनंदन करती हूँ Srijan Navachar में। आज आपके समक्ष मैं पुनः एक नई पाठ्य योजना को लेकर उपस्थित हुई हूँ, जो संस्कृत पीयूषम कक्षा आठ के प्रकरण अस्माकं पर्वाणि से लिया गया है। तो चलिए देखिए इस पाठ्य योजना का निर्माण मैंने कैसे किया है। तो ये देखिए पाठ्य योजना में ये हमेशा ये कॉलम ऐसे ही बनेगा, दिनांक, कक्षा, विषय, अवधि और चक्र। एक बात आपको बताऊं कि ये प्रकरण काफ़ी बड़ा था तो इसको मैंने दो पार्ट में बनाया है, लेकिन इसी के साथ बनाया है। आप वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए देखिए लर्निंग आउटकम क्या है। हमारा देश वसुधैव कुटुंबकम के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। बच्चों को यह बात स्पष्ट है। बच्चों को हर धर्म के मुख्य त्योहारों की जानकारी है। सारे धर्म के लोग एक शक्ति है जिसमें संपूर्ण सृष्टि गतिमान है, उसे चाहे जिस नाम से पुकारो, बच्चे सूक्ष्म रूप से परिचित हैं। प्रकरण देखिए, अस्माकं पर्वाणि, सीखने सिखाने की सामग्री, त्योहारों से संबंधित महापुरुषों का चार्ट या चित्र, पुस्तक, दीक्षा ऐप पर उपलब्ध शैक्षणिक सामग्री। बाकी आप अपने हिसाब से इसमें जो आपको उचित लगे वो रख सकते हैं। सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं, गतिविधि। प्रथम चरण, वार्तालाप। जब भी आप अपनी कक्षा में जाते हैं तो एक भूमिका को तैयार करते हैं, वो भूमिका आपकी होनी चाहिए। देखिए मैंने किस तरह से ये तैयार किया। शिक्षक प्रकरण को प्रारंभ करने से पहले बच्चों के पूर्व ज्ञान को कुछ प्रश्नों के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे। पाँच मिनट आप रख सकते हैं, सुनकर अवलोकन करना प्रश्नों के माध्यम से। बच्चों, हम दीपों के त्योहार को किस नाम से जानते हैं? बच्चों, सेवैयाँ हमें किस त्योहार में खाने को मिलती है? सेंटा क्लॉज किस त्योहार में गिफ्ट देते हैं? लंगर हमें कहाँ खाने को मिलता है? फिर यहाँ से अध्यापक अपना शिक्षण प्रारंभ करेगा। बच्चों, आज हम लोग प्रकरण अस्माकं पर्वाणि का अध्ययन करेंगे। प्रथम अनुच्छेद का शिक्षक द्वारा संस्कृत में उच्चारण किया जाएगा। आगे देखिए इसको मैंने कैसे बनाया। तत्पश्चात श्याम पट पर शब्दार्थों को लिखते हुए अनुवाद किया जाएगा। ये संस्कृत में बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि शब्दों का अर्थ जानने से बच्चे पाठ को बहुत आसानी से समझ सकते हैं। फिर आप श्याम पट पे शब्दार्थ देखिए मैंने यहाँ लिखा है, सारे शब्दार्थ इस तरह से बच्चों को लिखा दीजिए, संधि विच्छेद करते हुए उनको बताइए। फिर आद्य अंत, यहाँ आद्य अंत जैसे मैंने और पाठ्य योजना में बताया वो लिख दीजिए। पाठ्य योजना का प्राण अर्थात अर्थ हर पाठ्य योजना में आपकी होनी चाहिए। देखिए यहाँ से मैंने सारा अर्थ यहाँ तक मैंने पूरा इसका लिखा है।
यहाँ भी देखिए, ये पूरा मैंने यहाँ अर्थ, पूरा यहाँ अर्थ मैंने यहाँ तक पूरा अर्थ स्पष्ट किया है। उसके बाद चरण, आप यहाँ आइए, शिक्षण का द्वितीय चरण यानी मध्य भाग, अवधि मैंने 20 मिनट रखा है, अपने हिसाब से रख लीजिए। आकलन विधि, अवलोकन, प्रश्नों को पूछते हुए प्रतिक्रिया व सहभागिता देखकर। अब यहाँ देखिए क्या है, शिक्षक बच्चों के समझ को जानने के लिए पहले अनुच्छेद से संबंधित प्रश्न पूछेगा। दीपावली कस्य पर्व अस्ति, तो बच्चे प्रकाशक से बताएंगे। राम अयोध्या कदा प्रत्यागच्छत, चतुर्दश वर्ष वर्षम इतम। इस तरह से आप प्रश्न पूछने से उनका अनुच्छेद और क्लियर कर देंगे, जो नहीं आएगा पुनः आप उनको समझा सकते हैं। फिर देखिए, इसके उपरांत द्वितीय अनुच्छेद का उच्चारण और अनुकरण करवाते हुए शब्दार्थों को श्यामपट्ट पर लिखते हुए हिंदी में अनुवाद बच्चों को बताया जाएगा। देखिए फिर मैंने सारे शब्दार्थ यहाँ पर लिख दिए हैं, ये बहुत ज़रूरी है। फिर आद्य और अंत, मैंने यहाँ देखिए आद्य और अंत लिख दिया है, फिर अर्थ को स्पष्ट किया है। ये पूरा अर्थ को मैंने दूसरे अनुच्छेद के पूरे अर्थ को यहाँ तक मैंने पूरा स्पष्ट किया है। ये पाठ योजना में आपका बना होना चाहिए। फिर अब मैंने इस पाठ योजना में दो अनुच्छेद लिए हैं और आगे वाली पाठ योजना में जो इसी में बनाए हैं दो अनुच्छेद को मैंने लिया है। शिक्षण के पश्चात शिक्षक बच्चों से त्योहारों के विषय में जानेगा, प्रत्येक त्यौहार का उनके जीवन में क्या महत्व है यह बच्चों से जानने का प्रयास करेगा। अनेक धर्मों के त्योहारों की विशेषता को बच्चों को स्पष्ट कराएगा। तत्पश्चात अनुच्छेद से संबंधित प्रश्न बच्चों से पूछेगा। तो यहाँ देखिए मैंने दो प्रश्न रख दिए हैं, दो प्रश्न रख दिए हैं और उसका ब्रैकेट में मैंने बच्चों ने जो उत्तर निकाला है वो लिखा है। नहीं आता है तो आप उनको पुनः समझाइए। फिर गतिविधि, बच्चों को कुछ पात्रों की भूमिका देते हुए कक्षा में रामलीला का मंचन किया जाएगा। एक छात्र को गुरु नानक की भूमिका में उनके उद्देश्य को कहने को कहेंगे। गृह कार्य, दीपावली का चित्र और उसमें प्रयोग किए जाने वाले पटाखों से होने वाली हानि पर पांच वाक्य बच्चों को हम लिखने को कहेंगे। आगामी शिक्षण योजना।